इस वक्त की बड़ी खबर शिक्षक भर्ती परीक्षा से जुड़ी हुई है। आपको बता दें कि BPSC के चेयरमैन ने सीधे तौर पर इस बात की जानकारी दी है कि जो परीक्षार्थी परीक्षा देकर बिहार के अलग-अलग जिलों से अपने घर लौटे हैं, वो अब अगली तैयारी कर लें। आठ लाख लोगों के लिए यह सूचना है। देश की सबसे बड़ी भर्ती परीक्षा का आयोजन बिहार में BPSC के द्वारा आयोजित की गई थी और इस परीक्षा के चौबीस घंटे भी नहीं गुजरे हैं संपन्न हुए, उसके पहले BPSC ने एक नई जो आदेश है वो निकाल दिया है। BPSC ने उन सभी अभ्यर्थियों के लिए सूचना जारी की है जो परीक्षा देकर अपने घर लौटे हैं, ठीक से अपने कंधे से बैग भी नहीं उतारे हैं कि उनको BPSC ने एक नया टास्क दे दिया है। BPSC ने उनके लिए खुशखबरी वाली खबर दी है। ये उन तमाम शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए गुड न्यूज है। सुबह सुबह अच्छी खबर निकलकर सामने आई है कि अब आप अपने डॉक्यूमेंट्स के वेरिफिकेशन की तैयारी कर लें, वापस BPSC आयोग आने की तैयारी करें, क्योंकि आपके परीक्षा के परिणाम जल्द घोषित किए जाएंगे। BPSC के चेयरमैन ने ट्वीट करते हुए बताया है कि जो हाई स्कूल के शिक्षक बनने वाले अभ्यर्थी थे वो अपनी तैयारी पूरी कर लें, उनको जल्द ही बुलावा जाएगा। दरअसल सबसे आखिरी दिन यानी छब्बीस अगस्त को उच्च विद्यालयों के लिए शिक्षकों के भर्ती परीक्षा ली गई थी। नौ से लेकर बारहवीं तक के जो शिक्षक बनना चाहते हैं, नौ से बारहवीं तक के बच्चों को पढ़ाने वाले शिक्षकों की भर्ती परीक्षा जो ली गई थी, उस परीक्षा के रिजल्ट सबसे पहले जारी किए जाएंगे। BPSC के जो चेयरमैन है उन्होंने इस बात की जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि सबसे पहले जो उच्च विद्यालय के लिए जो शिक्षकों की जरूरत है उनकी जो रिजल्ट है वो जारी किया गया, जाएगा। तीन चरणों में ये पूरा परीक्षा जो, जो उसका रिजल्ट है वो जारी किया गया। सबसे पहले ली जाने वाली परीक्षा का सबसे लास्ट में रिजल्ट जारी किया जाएगा, क्योंकि सबसे ज्यादा भीड़ पहली से लेके पांचवी तक यानी प्राइमरी के बच्चों के लिए शिक्षकों की जो बहाली की जा रही थी उनका रिजल्ट थोड़ा देर आएगा। लेकिन पहले चरण में जो रिजल्ट आने हैं वो नौवीं से बारहवीं तक के शिक्षक अभ्यर्थियों के रिजल्ट सामने आएंगे। दूसरे चरण में जो है छठी से आठवीं तक के जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं उनके लिए जो रिजल्ट है वो सामने आएंगे। तो जाहिर सी बात है कि BPSC ने तीन चरणों में रिजल्ट जारी करने का जो है फैसला लिया है और इन तमाम बातों की जानकारी BPSC के चेयरमैन ने खुद ट्वीट करते हुए दिया है। उन्होंने ये भी बताया है कि नौवीं से बारहवीं तक के जो शिक्षक अभ्यर्थी परीक्षा देकर लौटे हैं, अगर वो किसी कारण एलिजिबल नहीं होते हैं परीक्षा में उसके बावजूद भी चयन किया जाएगा, लेकिन प्राइमरी में ये बातें नहीं लागू होंगी। तो तमाम जो चीजें हैं वो BPSC के अध्यक्ष ने बता दिया है। उन शिक्षकों को सीधे तौर पर ये बता दिया गया है, मैसेज दे दिया गया है कि जो लोग परीक्षा देकर अपने घर गए हैं वो अपने तमाम दस्तावेज, जो डॉक्यूमेंट्स हैं, अलग-अलग शैक्षणिक जो दस्तावेज आपके पास मौजूद है जिसके आधार पर आपने फॉर्म भरा था, उन तमाम डॉक्यूमेंट्स के सत्यापन के लिए अपनी तैयारी कर लें, उन डॉक्यूमेंट्स को रेडी कर लें, क्योंकि रिजल्ट बहुत जल्द आने वाला है। कुछ ही दिनों में परिणाम आपके सामने होंगे और आपको बुलावा चला जाएगा। तो ये बड़ी खबर BPSC के चेयरमैन की तरफ से जो आई है वो हम आपको बता रहे हैं। शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए सबसे बड़ी खबर है। देश भर के शिक्षक अभ्यर्थी इस परीक्षा में सम्मिलित हुए थे। तकरीबन 8 लाख से ज्यादा जो अभ्यर्थी थे वो इस परीक्षा में शामिल हो रहे थे और इस परीक्षा में तकरीबन 1.5 लाख से ज्यादा जो है वो वैकेंसी होनी है और इसके लिए BPSC ने पूरी तैयारी कर ली है। रिजल्ट सबसे पहले देने के साथ ही सबसे पहले बहाली करने का भी फैसला लिया गया है। चयनित अभ्यर्थियों के डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन बेहद जो है कम समय में कर लिया जाएगा, ये कोशिश की जा रही है और इसकी सूचना BPSC के चेयरमैन ने ट्वीट करके दी है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.